देखे वो टाब जो टाब आज जिसमें बजट खैद है निर्मला सीता रमन वहाँ पर पहुंची है और उनके साथ वितराज मंत्री भी मौझूद है और वो टाब दिखाते हुई क्योंकि इसी से आज बहुत सारी चीजे इस पिटारे से मिकलने वाली इस टाब के पिटारे से जब सदन पटल पर निर्मला सीता रमन सातवी बार बजट रखने वाली हैं तो अपने अधिकारियों के साथ और वितराज मंत्री के साथ निर्मला सीता रमन वितमंत्री सातवी बार बजट पेश करेंगी एक वितमंत्री के तौर पर पांच बार उन्होंने पूर्ण रखने की तैयारी में चेहरे पर मुस्कान लिये हुए अब ये मुस्कान बाकी देशवासियों के चेहरे पर आता है या नहीं वो देखने वाली बात होगी लेकिन वो टाब दिखाते हुए जिससे आज बजट रखा जाएगा सतन पटल पर इसमें से क्या कुछ निकल कर सामने आता है ये लाल कलर का वेलवेट का पूरा टाब है उपर का कवर है और इसके अंदर वो टाब जिसमें से बजट निकलने वाला है तो वो दिखाते हुए मेडिया को अनुप जी जिस तरह से हम बात कर रहे थे कि देखें मूदी गौर्मेंट हमेशा से कड़े और आर्थिक सर्वेक्षण की बात की जाए उसे जब रखा गया उसमें कुछ प्लस चीज़े थी कुछ माइनस चीज़े थी उसको बैलन्स करते हुए आज का ये बजट हम देख सकते हैं देखें आपको बता दू कि आज के बजट से पहले आपको इस बात पर ध्यान देना होगा जब पिछली बजट जब निर्मला सितरमन पेश कर रही थी तो कहीं न कहीं उन पर दबाव ज़रूर रहा होगा क्योंकि वो चुनावी साल का बजट था लेकिन ये दबाव कहीं न कहीं बजट में देखने को नहीं मिला कोई आपको लोक लिभाव ने देखने को नहीं मिले कि चुनावी साल है वोट लेना है तो ऐसे में कोई ऐसा फैसला लिया जाए जो ततकाल प्रभाव से लोगों को आकरशित करता हो लेकिन उस वक्त में भी बिकसित भारत का जो संकल परधानमंतरी नरेंदर मोधी ने देखा है उसी की रोप रेखा पिछले बजट में देखने को मिली तो जाहिर सी बात है कि इस पर सरकार बन चुकी है पाक साल के लिए एंडिये की सरकार रहने वाली है तो ऐसे में यह इस पर भी कोई बहुत ही रेवडी वाला बजट आपको देखने को नहीं मिलेगा एक एक ठोस बजट देखने को मिलेगा जिसमें पाश साल की आगया आने वाले पांस साल की रूप रूप रेखा देखने को मिलेगी इसके अलावा जो बिक्सित भारत संकल्प 2047 लेकर के प्रधानमंतरी नरिंद्र मोधी चल रहे हैं उसकी रूप रेखा देखने को मिलेगी लेकिन देखे सुत्र बता रहे हैं कि जो टैक्स एक्जेंशन है उसमें कहीं न कहीं जो छूट का दाइरा है उसको थोड़ा बढ़ाया जा सकता है इस पर विचार चल रहा है कहीं न कहीं करमचारियों को जो मिडल क्लास लोगों को अगर थोड़ी राहत दी जा सकती है तो वो सरकार इस बजट में दे सकती है बिल्कुल और अनूप जी देखे हमें और आपको भी इसका इंतजार रहता है कि टैक्स लाब में कुछ बतलाओ हो और मिडल क्लास तो ये चाहता है कि इस लाब में कुछ बतलाओ आए ताकि कुछ पैसे बचे तो उनकी जेब में जाए और जब वो टाप दिखा रही थी ज जाहिसी बात है कि एक और भी चीज है जिस तरीके से सरकारी करमचारियों को जो एंपियस स्कीम है पेंसन स्कीम है उस पर भी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है इसके अलावा जो होम लोन जो आप टैक्स देते हैं उसका जो स्लाब रखा गया है अभी दो लाक उसको बढ़ है उतना रहात देने में किसी तरह की कोता ही जो है वो सरकार के तरफ से नहीं की जाए की लेकिन वो इस कीमत पर होगी कि किसी तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर डेबलप्मेंट या किसानों के लिए जो योजनाय चल रहे हैं या हेल्थ के लिए जो योजनाय चल रहे हैं उस के लिए आपको एक बैतरीन इंफ्रास्ट्रप्चर तयार करने की जरूरत है उद्योग हो क्या या फिर खेती किसानी हो या फिर बाकी चीज हो लेकिन अनुप जी एक बात और है चुकि रोजी रोजगार को लेकर हमेशा से सवाल उठते रहे जो यवा है वो अच्छी नौकर हो बड़े उद्योग थंदे हो मस्मियों हर में सरकार कुछ ना कुछ ऐसा करेगी जिसे जादा से जादा रोजगार उत्पन हो जिसे युवाओं को फायदा पहुचे सण करने से जादा कैसे लोग रोजगार में किस तरीके से रोजगार उत्पन करें उस पर ज्यादा फोकस है यानि कि रोजगार देने वाले कैसे बने उस पर जादा जो है इस सरकार का फोकस रहा है तो ऐसे में इंफ्रास्ट्रक्ट्टर डेवलप्मेंट और तमाम चीजों को करकर के रोजगार का कैसे स्रिजन किया जाएगा इस पर ज़ूर इस इस बजट में भी फोकस रहने वाला और हमने देखा है कि पिछल करने कहीं छोटे रोजगार जो है बढ़कर सामने आए तो यह तमाम चीजें जो है आपको इस बजट पर देखने को मिलेगी बिल्कुल और अगर मैनिफेक्ट्रिंग सेंटर की बात की जाए जुकी बात हो रही थी कि देखे आप खुद रोजगार देने वाले बनिये प्र सेंटर है या सक्टर है उस पर जोर रहेगा फोकस रहेगा ताकि इस तरह से रोजगार परक्स संभाव ना आए आगे आने वाले दिनों में भारत में देखने को मिले लोग अपने पैरों पर खुद खड़े हो पाए और जो एक चाइना की एकनौमी से हमेशा भारत की रजट में आपको बात बताओं कि सरकार इस बात को जानती है कि भारत में मैन पावर जो है बहुत जादा है तो ऐसे में कहीं न कहीं अगर FDI को और आकरशित किया जाता है तो रोजगार अपने आप सरजित होती है जिस तरीके से पिछले हमने 10 सालों में देखा कि सरकार ने एक तरह से flexibility दिखाई है इस किस तरीके से वहां के जो company है उसको आकरशित किया है तो एक तरह से जिस बात का जिक्र हम लोग कर रहे थे कि लोग किस तरीके से रोजगार सरिजित करें लोगों को जादा से जादा रोजगार बिले देखे बिपक्ष लगातार जरूर इस बात को लेकर के जरूर सवाल खड़ा करती रही है कि इस सरकार में रोजगार स्रिजन नहीं हो रहा है लेकिन जिस तरीके से तमाम विदेशी कंपनिया भारत में आई है ये भारत की policy केंदर सरकार की policy रही है एक flexibility रही है जिसकी वज़गातार FDI आकरसित हो रही है लगातार companies यह subsidiaries जो ब्यवस्थाएं है रोजगार है वो भी स्रिजित होती है देश में जिसका सीधे फायदा जो है वो यंग जेनरेशन को मिलता है इस पर सरकार की सरकार का जो focus है वो लगातार है